नमस्कार my YouTube family and friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और आज यहाँ पर लेकर आई हूँ मैं लंच की धाली जो बनेगी सुपर फूड bajra मिलेट से। तो यहाँ पे आधा कप लिया है मैंने बाजरा, ये देखिए इस तरीके का दिखता है ये। और साथ में मैंने उड़द की दाल ली है, चौथाई कप है, और एक तिहाई कप लिया है यहाँ पे मूंग की दाल, और एक चौथाई कप यहाँ पे चावल लिया है, थोड़ा सा मेथी के दाने लिए हैं। ये मेथी आप थोड़े कम ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको कड़वा लगे तो। सबको अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले, क्योंकि इसमें बहुत ही बारीक धूल हो सकती है, भूसा जैसा कुछ हो सकता है, इसलिए हमें इसे तब तक धोना है जब तक इसका पानी साफ़ ना हो जाए। तो तीन चार पानी से मुझे इसे वॉश करना पड़ा है। तो सबको चलिए धो लेते हैं। तो फ्रेंड्स, बाजरा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, आप सबको जैसे कि पता ही होगा। ये डायबिटिक फ्रेंडली है, शुगर लेवल को कंट्रोल करती है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है, वेट लॉस में हेल्प करती है, और इसमें फाइबर ज़्यादा है तो ये बहुत ही सुपाच्य होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को एकदम स्ट्रॉन्ग कर देता है। और सबसे बड़ी बात है जिसमें आयरन की डिफिशेंसी है उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, खाना चाहिए इसे। तो देखिए इन सबको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम सोक करने के लिए छोड़ देंगे लगभग सात से आठ घंटे। बाजरा को फ्रेंड्स सोक होने में टाइम लगता है, ये दाल तो बहुत ही जल्दी फूल जाती है। तो मैंने दोपहर में भिगोया और ये देखिए करीब साढ़े नौ बज रहे हैं, तो ये लगभग फूल चुका है, दाल बिल्कुल डबल हो गई है और बाजरा भी। तो अब इसे फिर से मैंने वॉश करके ग्राइंड होने के लिए जार में डाल दे रही हूँ। और फ्रेंड्स ये बहुत ही टेस्टी सा मैं यहाँ पे लंच की धाली तैयार कर रही हूँ, या कहिए मैंने यहाँ पे इडली तैयार किया है और साथ में डोसा भी तैयार करूँगी। तो पूरा प्रोसेस फ्रेंड्स आप देखिए, तभी आप इस मिलेट डोसा मिलेट इडली को अच्छे से बना पाएंगे। तो देखिए मेरा ये जो बाजरा का बैटर है वो हो गया है। अब ये दाल को मैं ग्राइंड करूँगी। तो दाल बहुत ही इजीली ग्राइंड हो जाती है, इसलिए दोनों चीज़ों को मैं अलग-अलग ग्राइंड कर रही हूँ। तो ये देखिए बैटर में ये दाल का गया मिक्सचर। अब सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसी बैटर से मैं आपको, मैंने इसमें थोड़ा सा बैटर निकाल लिया है, मैं आपको इसी से डोसा भी तैयार करके दिखाऊंगी। तो जब सारा बैटर मैंने ग्राइंड कर लिया है उसके बाद इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक से अच्छे से फर्मेंट हो जाता है। इन सबको मिला दूंगी और बस ओवरनाइट इसे मैंने छोड़ दिया। ओवरनाइट रखने से ये बहुत ही अच्छे तरीके से फर्मेंट हो जाता है। अगर आप इंस्टेंटली बनाना चाहते हैं तो इनो या कुछ आप इनो का सैसे एक डाल सकते हैं इसमें।
तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसमें जालियाँ आ गई हैं, इस तरीके से दिखा रही हूँ मैं आपको। देखिए ये बहुत ही परफेक्ट फर्मेंट हो गया है। इडली बनाने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है। फिर भी इसे मिक्स करके मैं देखूँगी, अगर पानी की ज़रूरत होती है तो इस टाइम पे हम पहले ही इसमें पानी डाल लेंगे। तो चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये इडली के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें थोड़ा पानी डाला है, थोड़ा गाढ़ा लगा मुझे। तो अब चलिए थोड़ा सा बैटर मैंने अलग निकाल लिया था, उसी से मैं डोसा तैयार करूँगी। तो अब सांभर के लिए मैंने दाल और सब्ज़ियाँ सब कट करके रखी हुई है, तो सांभर चढ़ा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें आप सब्ज़ियाँ अपने पसंद से डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास जो भी चीज़ें अवेलेबल थी, बैंगन, गाजर, टमाटर, प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन सब मैंने इसमें डाल लिया है। और साथ में ड्रम स्टिक आप चाहे तो डाल सकते हैं, वो मेरे पास नहीं थी। तो चलिए इसे चढ़ा लेते हैं और साथ-साथ में हम बनाएंगे एक इडली वाली कारा चटनी, तो जो हमारी हेल्दी सी प्रोटीन रिच थाली को परफेक्ट बनाएगी, कंप्लीट बनाएगी। तो ये कारा चटनी के लिए मैंने प्याज टमाटर कट कर लिया, अदरक लहसुन, और डालेंगे कुकर में ज़रा सी तेल। ये चटनी हम कुकर में बनाएंगे। थोड़ा सा हींग डालेंगे, दो कश्मीरी लाल मिर्च और दो सूखी लाल मिर्च, हम दोनों तरह की मिर्ची यहाँ पे डाल देंगे। अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर सभी चीज़ों को एक साथ डाल देंगे। कड़ी पत्ता भी ऐड कर दिया है। अब इनको थोड़ा सा हम चला लेते हैं, ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है, बस दो मिनट इस तरीके से चला लिया है। साथ में डाल देंगे नमक, थोड़ा सा गुड़ टेस्ट के लिए, और ये इमली डाल लेंगे खट्टेपन के लिए। और बस इसे एक से दो विसल आने के लिए हम थोड़ा सा पानी डालकर चढ़ा देंगे। साथ में एक तड़का तैयार करेंगे जो हमारे इडली के बैटर में जाएगा। राई के साथ हमने उड़द दाल, चना दाल डाल दिया है। थोड़ा सा गाजर लेंगे, बिल्कुल फाइनली चॉप्ड है, थोड़ी सी कड़ी पत्ता। अब ये तड़का जाएगा हमारे इडली के बैटर में, जो और भी कलरफुल, टेस्टी और बहुत ही भूख बढ़ाने वाली इडली बनकर तैयार हो जाएगी। ये कलरफुल चीज़ें बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, तो इस तरीके से अगर आप प्रेजेंट करेंगे इडली को तो बहुत ही अच्छी बनेगी और देखने में भी हमारी इडली बहुत ही परफेक्ट दिखेगी। तो ये देखिए चटनी वाली जो सारी सब्जियां हैं पक गई हैं बिल्कुल। हमने ज़्यादा पानी इसमें ऐड नहीं किया था, थोड़ा सा ही पानी डाला था। और बस इसे जब ठंडी हो जाए तो ग्राइंड कर लेंगे। तो हमारी चटनी बिल्कुल बनकर तैयार है, इडली वाली कारा चटनी।
अब आइए जो हमने बैटर तैयार कर लिया है उसके लिए मोल्ड को ग्रीस कर लेते हैं। इडली का जैसा भी आपके पास मोल्ड हो उसको ऑयल से हल्का सा ग्रीस कर ले और ये बैटर को इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम फिल कर देंगे। बहुत ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि इडली हमारी फूलेगी भी बाद में। तो इस तरीके से सारे मोल्ड में मैं ये बैटर को डाल दूँगी। और मैंने पहले फ्रेंड्स बता दिया है कि थोड़ा सा बैटर मैंने निकाल लिया था, तो उससे देखिए मैं दो चार डोसे भी तैयार कर लूँगी क्योंकि बच्चों को डोसे भी बहुत पसंद है। तो साथ साथ में लंच की थाली के साथ साथ में मैं इडली के साथ डोसे भी बना रही हूँ। तो डेकोरेटिव थोड़ा सा इडली को तैयार करने के लिए मैंने ऊपर से एक एक करी लीव्स को लगा दिया है। और अब ये गया पहले से गरम किए हुए कुकर में थोड़ा सा पानी डाला है मैंने और इडली को डाल दिया। तो 10 से 12 मिनट में हमारी इडली बनकर तैयार हो जाएगी। और ये तड़का डालेंगे हम सांभर में राई, जीरा, हींग, कड़ी पत्ता। और ये कड़ी पत्ता और लाल मिर्च फ्रेंड्स गैस ऑफ करके ही आप करें। तो ये तड़का गया और इसमें ऑलरेडी मैंने सांभर मसाला जो मैंने घर का बनाया हुआ है, आप चाहें तो रेसिपी का लिंक मैं दे दूंगी, आप सांभर मसाले की वीडियो भी आप देख सकते हैं। सभी कुछ डाल दिया है तो सांभर तैयार है। चलिए डोसा बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर ये हेल्दी प्रोटीन रिच लंच की थाली आपको पसंद आ रही हो तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कीजिए। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए क्रिस्पी क्रंची डोसा बनकर तैयार है। आसानी से ये देखिए रोल भी हो जा रहा है। तो चलिए डोसा, एक डोसा अभी तैयार कर लिया है मैंने, दूसरा भी मैंने डाल दिया है। साथ में ये कारा चटनी और सांभर रेडी है। और ये आ गया हमारा दूसरा डोसे का रोल बनकर रेडी है। आप चाहें तो इसमें फिलिंग के लिए आलू भी, आलू का जो मसाला होता है वो भी बना सकते हैं। तो आज की ये हेल्दी हेल्दी मिलेट का इडली और मिलेट वाली डोसा आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, हमें एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो ये इडली भी मैंने डीमोल्ड कर दिया। और फ्रेंड्स ये जो बाजरा है हेल्दी तो है ही, बट इसकी जो इडली या डोसा आप बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनता है। और ये स्पंजी सा इडली भी बन गया है हमारा, तो इसे भी प्लेट में सजा लेते हैं। और हमारा ये लंच बिल्कुल तैयार है, परफेक्ट लंच सांभर और चटनी के साथ। आप चाहें तो इसके साथ नारियल वाली, मूंगफली वाली चटनी भी तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इस मिलेट इडली और डोसा को अपने घरों पे ज़रूर ट्राई कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।